अस्सलामु अलैकुम to everyone, I hope you are all fine. तो टुडे जो है हम पढ़ने जा रहे हैं फ़ानी बदायूनी की जो है हालात ज़िंदगी। आज हम इनके बारे में पढ़ेंगे। तो फ़ानी बदायूनी के बारे में जो है हम जानेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे इनका जो नाम था वो क्या था। फ़ानी बदायूनी जो है, जो इनका नाम था वो था शौकत अली ख़ान, जो कि बहुत ही अहम है, एग्ज़ाम में पूछा जाता है। शौकत अली ख़ान जो है इनका क्या है, पूरा नाम है। तो अगर हम देखेंगे शौकत अली नाम क्या है इनका पूरा नाम है, और तखल्लुस था इनका, जो पहले इनका तखल्लुस था वो था शौकत, और बाद में जो है इन्होंने क्या तखल्लुस इख्तियार किया, तो इन्होंने जो है बाद में शौकत के बाद फ़ानी तखल्लुस इस्तेमाल किया। और फ़ानी बदायूनी जो है ये एक कस्बे में 1879 ईस्वी में पैदा हुए थे, तेरह सितंबर 1879, 13 सितंबर 1879 ईस्वी में पैदा हुए थे फ़ानी बदायूनी में। तो अगर हम देखेंगे फ़ानी का जो इंतकाल है वो कब हुआ था, तो 1941 ईस्वी में जो है फ़ानी बदायूनी इनका इंतकाल हुआ था हैदराबाद में। हैदराबाद में जो है ये इंतकाल कर गए थे। और फ़ानी के जो वालिद का नाम था वो था शफ़ाअत अली ख़ान, जो है इनके वालिद का क्या था नाम था, जो क्या थे पेशे से तो थानेदार थे, इनके वालिद जो है पेशे से थानेदार थे। और फ़ानी के जद आला असालत ख़ान शाह आलम बादशाह दिल्ली के ज़माने में काबुल से हिंदुस्तान आए थे। और फ़ानी का जो ख़ानदानी ताल्लुक़ यूसुफ ज़ई अफ़गानों के कबीले उम्र ख़ैल से था। और अगर हम देखेंगे फ़ानी का जो ख़ानदानी ताल्लुक़ था वो किससे था, तो यूसुफ ज़ई जो है उसके साथ क्या था, ताल्लुक़ था, ख़ानदानी ताल्लुक़ था इसके साथ। और फ़ानी के जो परदादा थे उनका नाम था बशारत ख़ान। फ़ानी के परदादा का नाम था बशारत ख़ान। और फ़ानी ने गवर्नमेंट हाई स्कूल बदायूं से एंट्रेंस इम्तिहान 1897 में पास किया था। फ़ानी ने जो है गवर्नमेंट हाई स्कूल में क्या किया था, एंट्रेंस इम्तिहान पास किया था 1897 में। और उसके बाद जो है फ़ानी ने बीए की डिग्री, फ़ानी ने जो है बीए की डिग्री बरेली कॉलेज से 1901 ईस्वी में हासिल की थी। फ़ानी ने जो है बीए की डिग्री कहाँ से हासिल की थी और कब की थी, बरेली कॉलेज से हासिल की थी 1901 ईस्वी में। और उसके बाद जो है फ़ानी ने अलीगढ़ में एलएलबी में 1906 ईस्वी में दाखिला लिया था, यानी जो इन्होंने जो है एडमिशन लिया था एलएलबी में अलीगढ़ जो है एलएलबी के लिए इन्होंने एडमिशन लिया था 1906 ईस्वी में जो है इन्होंने क्या किया था, दाखिला लिया था। और फ़ानी ने अलीगढ़ से एलएलबी की डिग्री जो है कब हासिल की थी, यानी कि 1908 में जो है इन्होंने जो है एलएलबी की डिग्री हासिल की थी अलीगढ़ से। और उसके बाद अगर हम देखेंगे हाई कोर्ट का इम्तिहान भी जो है फ़ानी ने पास किया, हाई कोर्ट का इम्तिहान भी जो है फ़ानी ने पास किया और लखनऊ में वकालत शुरू कर दी। क्या किया था फ़ानी ने इसके बाद, हाई कोर्ट का भी इम्तिहान जो है पास किया था और लखनऊ में वकालत क्या की थी, तो शुरू की थी।
लखनऊ में वकालत शुरू कर दी थी। तो फ़ानी की शादी कस्बे एकरी ज़िला बदायूं की ज़मींदार इंतज़ार अली ख़ान की साहबज़ादी, इंतज़ार अली ख़ान की साहबज़ादी शाह ज़मानी बेगम, इनके साथ जो है इन्होंने जो है शादी कर ली थी 1903 ईस्वी में। कब की थी? तो 1903 ईस्वी में जो है इनकी शादी इनके साथ हुई थी। और फ़ानी को ज़मानी बेगम से तीन औलादें हुई। कितनी औलादें हुई? तो तीन औलादें हुई फ़ानी को। फ़ानी ने 11 साल की उम्र में शायरी शुरू की और नाम की मुनासिबत से शौकत तखल्लुस इख्तियार किया। तो अगर हम बात करेंगे फ़ानी ने जो है किस उम्र में शायरी शुरू कर दी थी, तो 11 साल की उम्र में जो है फ़ानी ने शायरी शुरू कर दी थी और नाम की मुनासिबत से शौकत तखल्लुस जो है इन्होंने क्या किया था, इख्तियार किया था। और बाद में जो है फ़ानी तखल्लुस जो है इख्तियार किया इन्होंने। और अगर हम बाद में देखेंगे इसके बाद फ़ानी ने अपनी पहली गज़ल जो है कब कही? तो 1890 ईस्वी में। 1890 ईस्वी में जो है फ़ानी ने अपनी पहली गज़ल कही। और उसके बाद अगर हम देखेंगे फ़ानी ने 1898 में क्या किया था? फ़ानी ने 1898 में अपना पहला दीवान मुरतब कर लिया था। 1898 में जो है फ़ानी ने क्या किया था? अपना पहला दीवान मुरतब कर लिया था, लेकिन उनके वालिद ने उसे गुस्से से नज़र आतिश कर दिया था, यानी कि जला दिया था। फ़ानी के जो वालिद थे उन्होंने क्या कर दिया था? तो जला दिया था, नज़र आतिश कर दिया था इनके पहले दीवान को। तो शौकत अली ख़ान फ़ानी बदायूनी ने शौकत की जगह फ़ानी तखल्लुस का इख्तियार किया था। तो अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में जो है शौकत अली ख़ान जो है इन्होंने शौकत के बाद फ़ानी तखल्लुस इख्तियार किया अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में। और इसके बाद जो है फ़ानी 1906 ईस्वी से लेकर 1917 ईस्वी तक शायरी से किनारा कश रहे। उसके बाद अगर हम देखेंगे फ़ानी जो है 1906 ईस्वी से जो है 1917 यहाँ तक जो है 11 साल तक शायरी से किनारा कश रहे। और फ़ानी की आखिरी मतबूआ गज़ल जो उनकी ज़िंदगी में शाया हुई, जो फ़ानी की आखिरी मतबूआ गज़ल थी वो क्या थी? इनकी ज़िंदगी में जो है शाया हुई थी। उसका एक मिसरा ये है। तो मिसरा जो था ये यूँ है, यहाँ अब एक भी दिल दर्द के काबिल नहीं मिलता, यहाँ अब एक भी दिल दर्द के काबिल नहीं मिलता, ये था वो मिसरा। और उसके बाद जो है फ़ानी शायरी में हाली से मुतासर नज़र आते हैं। अगर हम देखेंगे जो है फ़ानी की शायरी में जो है किससे मुतासर थे, तो हाली से मुतासर थे। फ़ानी की नज़मों में अलिम, दार फ़ानी, गमाजी और मुख्तलिफ़ क़तात पर हाली की गहरी छाप नज़र आती है। फ़ानी की जो नज़मों में हमें जो है हाली की गहरी छाप नज़र आती है, इल्म में, दारफ़ानी में, गमाजी में, जो मुख्तलिफ़ क़तात पर जो है हाली की क्या नज़र आती है, गहरी छाप जो है नज़र आती है। और फ़ानी के कलाम में गुर्बत का लफ्ज़ बार बार आया है। तो अगर हम देखेंगे मीर की तरह जो है फ़ानी के कलाम में जो है कौन सा लफ्ज़ बार बार दोहराया गया है? तो गुर्बत का लफ्ज़ जो है बार बार इनके कलाम में आता है। और फ़ानी की गज़ल की खसूसियत कुनूतियत, यानी कि मायूसी, गम, दुख, दर्द, जो कि मीर तकी मीर के कलाम की खसूसियत है। यही जो है फ़ानी की गज़ल की भी खसूसियत है कुनूतियत। और फ़ानी ने शेक्सपियर की तरबिया Drama जो था मच एडो अबाउट नथिंग, जिसका क्या नाम था? मच एडो अबाउट नथिंग जो है उस तरबियत ड्रामे का नाम था। और मिल्टन की नज़म जो कि कॉमर्स नाम है इसका इसका उर्दू तर्जमा किया था, जो कि लास्ट में क्या हो गया था? ज़ाया हो गया। फ़ानी ने एक तो शेक्सपियर की तरबिया Drama जो था मच एडो अबाउट नथिंग और मिल्टन की जो नज़म थी कॉमर्स जिसका नाम था, ये दोनों जो है इनका उर्दू तर्जमा किया था फ़ानी ने और बाद में जो है ज़ाया हो गया। और 1906 ईस्वी में जो है जब फ़ानी अलीगढ़ में थे तो उनका दूसरा दीवान चोरी हो गया था। तो जब हम बात करेंगे 1906 ईस्वी में जो है जब फ़ानी जो है अलीगढ़ में थे तब जो है इनका दूसरा दीवान चोरी हो गया था। जो पहला दीवान था उसके साथ क्या किया गया था? फ़ानी के वालिद ने उसे नज़र आतिश कर दिया था और दूसरा दीवान चोरी हो गया था। और फ़ानी ने दो मरतबा हैदराबाद का सफ़र किया था। अगर हम अगर हम देखेंगे इनका इंतकाल भी जो है हैदराबाद में ही हुआ था और इन्होंने जो है सिर्फ दो मरतबा हैदराबाद का सफ़र किया था। और फ़ानी ने पहली मरतबा हैदराबाद का सफ़र 1926 में किया था। जब पहली बार जो है इन्होंने कब किया था सफ़र हैदराबाद का? 1926 में जो है इन्होंने पहली बार किया था हैदराबाद का सफ़र। और दूसरी मरतबा महाराजा कृष्ण प्रसाद, दूसरी मरतबा जो है महाराजा कृष्ण प्रसाद की दावत पर जो है 1927 ईस्वी में हैदराबाद गए थे, यानी कि फिर से एक साल बाद। पहले जो है 1926 में गए थे, दूसरी मरतबा महाराजा किशन प्रसाद की दावत पर जो है 1927 में हैदराबाद गए थे। और इसके बाद अगर हम देखेंगे फ़ानी जो है माहनामा तस्नीम के मुदीर आला थे, यानी कि एडिटर थे किस माहनामे के? फ़ानी जो है एडिटर थे, यानी कि मुदीर आला थे किस माहनामे के? तो तस्नीम के, बहुत इंपॉर्टेंट है, जो सितंबर सॉरी जो दिसंबर 1930 ईस्वी से निकलना शुरू हुआ था। फ़ानी ने जो है माहनामा तस्नीम जिसका नाम था उसके एडिटर थे, मुदीर आला थे, जो दिसंबर 1930 ईस्वी में निकलना शुरू हुआ था ये माहनामा। और रशीद हसन ख़ान ने फ़ानी को यासियत का इमाम कहा है, ये भी जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। फ़ानी को यासियात का इमाम किसने कहा है? तो कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, इसको जो है रशीद अहमद सिद्दीकी ने जो है यासियात का इमाम कहा है।